पिछले वीडियो में मैंने औरेटी कवर किया था कि होमलोन में कैसे बैंक्स आपसे दूगना पैसा वसूलती है तो उसमें लोग ये भी सूछते हैं कि अगर इसमें बैंक्स हमसे वसूलती हैं पैसा तो हमें tax benefit भी तो मिलता है आज इस वीडियो में उसी text benefit के उपर detail में बात करेंगे facts के साथ जिस तरह हमेशा इस channel पर हम facts के साथ बात करते हैं उसी तरह इस वीडियो में इस topic पर भी हम facts के साथ बात करेंगे और उसमें मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ दोस्तों कि अगर आपने home loan ले रखा है और आप उसको prepay करना चाहते हो तो ऐसा बिल्कुल ज़रूर नहीं है कि आपको सिर्फ focus उस पर करना चाहिए पिछले चार महिनों में करीबन 600 से जाधा cases मेरे पास आए हैं जिन्होंने home loan पहले बिना planning के ले लिया और अब उनको prepay करना है और इस तोरह उन्होंने कुछ और भी loan ले लिये जैसे कि personal loan खास करके तो कौन सा loan आपको सबसे पहले चुकाना चाहिए इस पर मैंने video बनाया है मैं eye button में उसकी link छोड़ दूँगा ताकि आप उसको देखके भी ये जानकारी प्राथ कर सके कि पहले आपको कौन सा loan prepay करना है तो home loan के बारे में अब tax benefit कितने होते हैं उसकी पूरी जानकारी के लिए हम बात करेंगे लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि tax labs क्या है और tax benefits क्या है home loan के लिए tax labs के लिए आप ये video जरूर देखिए जो आ रहा है आपके screen में इसकी भी link आपको description में या तो eye button में मिल जाएगी और home loan के benefit क्या होते हैं इस तरह आप और कितनी tax बचा सकते हो इसकी बात screen पर करेंगे लेकिन उससे पहले ये एक आपके सामने आप tax के लिए जो details होती है home loan की जो tax में आपका बचत होता है home loan में किस हिसाब से होता है उसकी एक बात कर लेते हैं तो अगर आपका first home है और आप self occupied के लिए ले रहे हो यानिकि अपने personal use के लिए ले रहे हो तो principle पे आपको डेड़ लाग रुपे की चूट मिलती है दो लाग की चूट मिलती है senior citizens को अगर आप 60 साल के उपर हो या आप senior citizen के category में हो तो और जो interest होता है वो आपका जो दो लाग रुपे आप सालाना interest बरते हो आपको इसका break up अपने loan paid certificate में जरूर मिल जाएगा तो उसे जरूर देखिएगा उसमें आपको detail information मिल जाएगी और excel में जो आप अभी देखने वाले हो screen पे कुछ देर बाद उसमें भी आपको ये इस दो लाग रुपे में से माइनस हो जाएगा अगर आप 20% में तो 40,000 की बचत हो जाएगी अगर आप 30% में तो 60,000 की बचत हो जाएगी अगर आप construction जिसका complete नहीं हुआ है यानि कि under construction आपकी कोई property है उसमें अगर आप गर खरीद रहे हो और उसकी अगर construction पास साल में खत जो benefit of 30,000 का ही प्राप्थ होगा अगर आप एक budget home लेते हो 40,000,000 के अंदर का मार्च 2020 तक तो उसमें आपको additional 1,500,000 की एक छूट दी जाती है देड़ लाग अगेन मैं यह बोल रहा हूँ देड़ लाग आप बचाओगे नहीं इस देड़ लाग रुपे पर आप टेक्स दे रहे हो तो जो घर की value है वो 40,000,000 के अंदर होनी चाहिए और उसके बाद आप दूसरी भी चीज़े आप देख सकते हो कि अगर आपने rent पे दे रखा है या तो खाली रखा हुआ है तो उसमें आपको कैसे किस हिसाफ से tax की आपकी liability ठहरेगी आप ज़रूर एक बार home loan लेते हैं इसलिए ताकि उनका tax बच पाए है लेकिन reality क्या है आज उसको एकदम detail में समझेंगे with facts and figures तो यहाँ पर मैंने basically year के column लिए हुए है opening balance यहाँ पर मैंने assume किया हुआ है कि अगर आप 60,000,000 रुपए का home loan लेते हो चाहिए आप घर लो 70, 75 कितने का भी लेकिन अग interest paid यह भी आप yearly देख पाए है और interest paid प्रिंसिपल पेड भी आप yearly देख पाओगे closing balance भी देख पाओगे अब यहाँ पर matter यह करता है कि आप tax आखिर कितनी बचा सकती हो तो मैं दो category के लोगों के बारे में बात करने वाला हूँ इस वीडियो में 20% वाली category और 30% वाली category करेंगे इस वीडियो के दौरान तो पहले मैं 20% को pick करता हूँ 20% का अगर हम case लेते हैं दोस्तों तो पहले साल में आप देख पा रहे हो यहाँ पर जो आप tax save कर रहे हो principal के अंडर वो केवल 13,000 रुपए ही करोगे क्योंकि यहाँ पर principal आपका सिर्फ और सिर्फ 11,000 रुप ATC instrument में अगर आप invest करते हो तो वो भी consider उसी में होगा तो यह कोई ad hoc नहीं होता है यह 1,000,000 की पूरी आपकी club limit रहती है और usually इस category के लोग already ATC में किसी ने किसी investment product में investment start कर चुके होते हैं चाहे LIC हो चाहे ULIP हो तो आपको यह देखना है कि आपको सही में इसका advantage मिलेगा कि नहीं मिलेगा तो यह आपको definitely consider करना है जब भी आप real estate में invest करने की या real estate में flat को buy करने का आप कोई भी plan कर रहे हो तो cost benefit analysis में आपको इसको consider जरूर करना पड़ेगा और अगर आप tax interest के उपर देखोगे तो वहाँ पर भी केवल आप 40,000 रुपे tax बचा सकते हो क्योंकि 2,000, अब आप जानते रहों कि मैंने पिछले वीडियो में भी cover किया था कि जो interest होता है वो आपका पहले bank बहुत जादा लेती है क्योंकि bank का यह business करने का तरीखा होता है और धीरे-धीरे यह कम होता जाता है और principle धीरे-धीरे आपका बढ़ता जाएगा अब मान लीजी आप यह फिर साल में आ जाते हो जो कि अगर यह 20 साल का loan है तो यहाँ पर midpoint पे आ जाते हैं और यहाँ पर बात करते हैं तो क्या होता है यहाँ पर आप principle पे केवल 30,000 रुपे टेक्स बचाओगे आप देखो कि principle भले ही आपका धाई लाक हो गया लेकिन जैसे मैंने बताया यह आज के डेट में 80C के अंदर आता है जिसकी अपर limit देट लाक रुपे है तो इरस्पेक्टिव आप कितना भी principle भर रहे हो आपकी जो टेक्स में बचत होने वाली हो 30,000 रुपे की होने वाली है अब इंट्रेस्ट के लिए भी सेम फंडा है यहाँ पर आप करीबन पुने 4,000 रुपया भर रहे हो सालना उसके वज़े से यहाँ पर 40,000 से थोड़ा कम आप टेक्स बचाओगे और आप एकदम अंद तक देखोगे तो यहाँ पर तो आप इंट्रेस्ट पे केवल 5,000 रुपया ही टेक्स बचा सकते हो और principle आपका यहाँ पर stop हो गया principle करीबन आपका 4 सा रुपया principle पर टेक्स बचाते हो अब इसको मैं ज्यादा स्ट्रेस नहीं दूगा क्योंकि वैसे भी ATC की investment आपकी EPF, PPF इनके तुरू हो जाती है और वैसे करनी भी चाहिए क्योंकि वो आपके retirement corpus में भी एक value add करता है जो भी आप ATC में invest करते हो और इसको definitely मैं consider करूँगा जो 7 लाग रुपया है लेकिन खैर अब क्योंकि इस वीडियो में हम proper tax benefit की बात कर रहे हैं तो इन दोनों को हम एक बार जोड़ लेते हैं कि कितना हम tax benefit पा रहे हैं तो आप यहाँ पर देखोगे जो tax benefit है आपका वो करीबन 13 लाग रुपय का आप tax benefit जो है वो पा रहे हो ले के बाद भी दोस्तों आप करीबन 52 लाग रुपया यानि कि 51,91,239 रुपय माइनस ही हो तो यह मत समझे कि अगर आपने home loan ले रखा है तो आप profit में जा रहे हो तो बढ़ते हैं के 30% के tax लेब आलो के लिए चलिए उनका हम देखते हैं यह बाकी सारी चीज़े आपकी एकद tax पर आपकी लगती है लेकिन वो आप manually भी calculate कर सकते हो यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो आपने ATC में करीबन इतने पैसे बचा दिए और interest पर आपने इतने पैसे अपने tax में बचा दिए अब इसका देखते हैं कि अगर इसको हम 65,000,000 रुपय से माइनस करते हैं ओके तो क 20% वाला है वो 52,000,000 रुपय साथ लाख रुपय का यह overall फरक पढ़ रहा है जो अगर 10% जाधा tax slab में है तो तो मुटा मुटा साथ लाख के पीछे 10% 6,000,000 रुपय हो जाता है तो गुमा फिरा के बाद वही है कि अगर आप home loan लेते हो यह समझ कर कि आप जो loan का पैसा जो interest बरोगे उसमें tax बचेगा और आप फायदे में चले जाओगे तो ऐसा नहीं है ऐसा इसलिए नहीं है क्योंकि आपकी जो upper limit है interest की वो यही है 2,000,000 रुपया जो interest आप बढ़ते हो वो आपकी upper limit है अगर आप 60,000,000 रुपय का घर लेते हो तो आपका interest रता है 5,000,000 रुपय स पर आपका जो भी ratio जाएगा आप देखिए आप फायदे में नहीं हो कभी बी तो home loan जो लोग ये सोचते हैं कि home loan एक फायदे का सौधा है काफी साथा tax बचती है तो ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों यहाँ पर भी देखिए 30% वाले भी 45,000,000 रुपया extra ही अपने जेव से दे वीडियो को लाइक कीजिए अगर आपको वीडियो पसंद आया है शेर करके अपने colleagues के साथ दोस्तों के साथ यह जानकरी जरूर बाटिये और अगर आप चनल पर पहली बार हो तो भहिया मैं इसी तरह के financial topics simplify करता रहता हूँ कोई भी चीज आपको अपने चनल पर बेचता नहीं हो आप सब्सक्राइब जरूर कीजेगा और बेल आइकन को भी दबा दीजेगा ताकि आनों वाले सारे वीडियो का अपडेट्स आप तक आ सके